हेलो दोस्तों, welcome to Commerce Nation Learn With Confidence. My name is Aman. दोस्तों आप लोगों को जैसा पता ही होगा कि हम लोग आपको B.Com और M.com Entrance की तैयारी कर रहे हैं All India Universities, जिसके अंदर BHU, AU, DU, ठीक है, बहुत सारी यूनिवर्सिटी आती हैं इसके अंदर दोस्तों। तो आज अपना ये STATISTICS का पार्ट टू वीडियो है, पार्ट वन वीडियो अपलोड हो चुका है एंड बाकी भी बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस इकोनॉमिक्स की, बिजनेस की, अकाउंटेंसी की अपलोड हो चुकी हैं, आप चाहें तो जाके उसको देख सकते हैं। आज अपना STATISTICS का पार्ट टू वीडियो है, पार्ट वन अपलोड हो चुका है, तो आप लोग उसको भी पहले देखें क्योंकि आपको ये और अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपको पार्ट टू वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप लोग हम लोग के चैनल के पेज में जाके वहाँ पे STATISTICS का सेक्शन देख सकते हैं, उसके अंदर सारे वीडियोस आपको शो करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। सबसे पहले आज का अपना टॉपिक क्या है, इसके पहले हमने सीखा था कि STATISTICS होता क्या है, उसकी मीनिंग के बारे में सीखा था, उसके फीचर्स के बारे में सीखा था। आज हम लोग कुछ और बातें सीखेंगे जिनसे क्वेश्चन पूछने के चांसेस होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे एक है Descriptive Statistics और Inferential Statistics. दोस्तों ये दो टाइप की STATISTICS होती है। अब इनसे क्वेश्चन कैसे पूछता है, सबसे पहले हम लोग समझते हैं। देखिए सबसे पहले ये एक क्लासिकल अप्रोच है, क्लासिकल मतलब ओल्ड, पुराना अप्रोच है। ठीक है, पूछ देगा कि Descriptive या Inferential से कौन सा क्लासिकल, that is old concept है, तो आपका Descriptive वाला जो है वो क्लासिकल मतलब ओल्ड कंसेप्ट है, और ये क्या है, मॉडर्न कंसेप्ट है। तो सीधे आपसे इससे क्वेश्चन पूछेगा। दोस्तों STATISTICS के अंदर हमको सीधे एग्जैक्ट पढ़ना होता है, ठीक है, ज्यादा क्वेश्चन घुस घुस कर नहीं पूछता है, ऊपर से क्वेश्चन पूछेगा जो कि आपको हम अच्छे से तैयार करवाएंगे। ठीक है, उसके बाद इसका मीनिंग क्या होता है, Descriptive Statistics का मीनिंग क्या होता है, इसके अंदर हम लोग करते क्या है। सबसे पहले जो मेरा नॉर्मल STATISTICS है ना, हम लोग वही करते हैं। जैसे किसके अंदर हम लोग डेटा को कलेक्ट करते हैं, उसको ऑर्गेनाइज करते हैं, प्रेजेंट करते हैं, एनालाइज करते हैं, इंटरप्रिटेट करते हैं। डेटा को collect, analyse, organise, present, interpret करते हैं, सिंपल जो अपना चाहता है। और अब Inferential Statistics के अंदर क्या करते हैं, इसके अंदर हम लोग डेटा के हिसाब से इन्फेरेंस निकालते हैं, मतलब मतलब निकालते हैं। जैसे कि हम लोग यहाँ पे प्रोबेबिलिटी कि क्या हो सकता है, क्या क्या चांसेस हैं होने के किसी चीज के, या फिर सैम्पलिंग, हम लोग सैंपल उठाते हैं, डेटा के हिसाब से सैंपल को उठाते हैं। उसके बाद फॉरकास्टिंग, फ्यूचर में डेटा का अंदाजा लगाते हैं कि फ्यूचर में क्या हो सकता है। दोस्तों इसमें आपको दिख गया होगा साफ साफ डिफरेंस बिटवीन कि एग्जाम में हिसाब से पूछेगा ऑर्गेनाइजिंग, क्या बोलते हैं, ऑर्गेनाइजिंग हो गया, कलेक्शन हो गया, इंटरप्रिटेशन हो गया, तो ये कौन से STATISTICS है, तो ये आपकी Descriptive Statistics है। एंड सैम्पलिंग, फॉरकास्टिंग, प्रोबेबिलिटी, ये कौन सी है, Inferential Statistics है। सीधे एग्जैक्ट वही पढ़ना जो एग्जाम में आता है, ज्यादा डीप नहीं पढ़ना। ठीक, अब इसके अंदर कोई भी रिस्क नहीं होता है और इसके अंदर रिस्क बहुत ज्यादा होता है क्योंकि हम लोग फॉरकास्टिंग कर रहे हैं, प्रोबेबिलिटी होने नहीं होने के चांसेस को निकाल रहे हैं। तो दोस्तों आपके इन्फेंसी वाले में ज़्यादा रिस्क होता है और उसमें रिस्क नहीं होता। ये आपका खत्म होगा दोस्तों। क्वेश्चन कैसे पूछेगा, सिंपल है। वीडियो के एंड में आपको पूरा क्या बोलते हैं एमसीक्यू के पैटर्न भी आएंगे, जिसमें आपको बहुत सारे एग्जांपल्स दिए होंगे एंड ऑप्शंस भी दिए होंगे, आप लोग उससे इसकी प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। ठीक, अब आते हैं नेचर ऑफ STATISTICS। एग्जाम में पूछेगा कि STATISTICS का नेचर क्या होता है। अब नेचर क्या होता है दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं STATISTICS साइंस भी है एंड आर्ट भी है। तो अगर आपसे पूछता है क्या STATISTICS साइंस है, तो यस इट इज साइंस। पूछता आर्ट है तो यस इट इज आर्ट। पूछता है science as well science as well as art, तो हाँ yes it is both, science भी है और आर्ट भी है दोस्तों। ठीक, तो ये आपका हो गया STATISTICS is science as well as art. ठीक है दोस्तों, अब पूछता है कि STATISTICS का अदर सब्जेक्ट, कितने अदर सब्जेक्ट से रिलेशन है, मतलब STATISTICS को किस कितने अदर सब्जेक्ट से रिलेशनशिप उसका है। तो अब आपको सब्जेक्ट से नाम पता होना चाहिए। एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा भी गया एक दो बार। ठीक है, तो यहाँ पे सारे सब्जेक्ट्स बताए गए हैं। तो देखिए STATISTICS का जो कनेक्शन है वो आपका मैथमेटिक्स से है भैया, क्योंकि STATISTICS जो है मैथमेटिक्स का ही एक ब्रांच है। मैथमेटिक्स मेन है, STATISTICS उसका एक छोटा सा बच्चा है। ठीक, उसके बाद इकोनॉमिक्स, भैया इकोनॉमिक्स के अंदर इकोनॉमिक्स का ही पार्ट है दोस्तों। इकोनॉमिक्स के अंदर आपने क्या सेवन्थ में जब माइक्रो और STATISTICS पढ़ा होगा। ठीक है, उसके बाद अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग, दोस्तों ये नया है, ये आपको नहीं पता होगा। अकाउंटिंग के अंदर एंड ऑडिटिंग के अंदर भी STATISTICS का इस्तेमाल करता है। एक ऑडिटर STATISTICS की मदद से बहुत सारे डिसीजंस को लेता है। उसके बाद सोशल साइंस, ये आपने पूछा है, ऑप्शन भी दिया हुआ था एक बार एग्जाम में। ठीक है, तो STATISTICS कनेक्शन रखता है सोशल साइंस से भी। ठीक है, फिजिक्स हो गया, बिजनेसेस हो गया, एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोनॉमी जिसका नाम हम डिस्टेंस की पढ़ाई करते हैं, डिस्टेंस के बारे में जानते हैं। ठीक है, नाम याद रखना आपको। बैंकिंग हो गया, स्टेट मैनेजमेंट, स्टेट मैनेजमेंट का पूरा नाम है एडमिनिस्ट्रेशन। इंडियन गवर्नमेंट को या फिर किसी भी गवर्नमेंट को अपने देश को चलाने में एडमिनिस्ट्रेशन मतलब कंट्रोल करने में STATISTICS बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो आपसे सीधे पूछेगा कि STATISTICS का कनेक्शन किस सब्जेक्ट से है, किस सब्जेक्ट से नहीं है। तो आपको किससे है अगर पता होगा तो किससे नहीं है आपको आसानी से पता कर सकते हैं। एक बार एग्जाम में सोशल साइंस वाले से क्वेश्चन पूछ दिया था कि ये है कि नहीं है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे सारे टॉपिक्स खत्म हो चुके हैं। अब आते हैं हम लोग दूसरे टॉपिक्स के ऊपर। देखिए अब एक टॉपिक वहां बनता है what is singular of data. ये प्रीवियस टॉपिक था जो छूट गया था, मैंने यहाँ पे इसको कवर किया है। सिंगुलर ऑफ डेटा, सिंगुलर में डेटा का क्या मतलब होता है, तो datum, D A T U M, ठीक है, D A T U M दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, पूछा गया एग्जाम में, इसे मैंने कवर किया है। ठीक है, सिंगुलर के हिसाब से STATISTICS में डेटा का क्या मतलब है, तो datum, D A T U M, datum. ठीक है दोस्तों, अब आते हैं हम लोग लिमिटेशंस ऑफ STATISTICS के ऊपर। STATISTICS की क्या क्या लिमिटेशंस है, मतलब कमियां हैं, इससे भी क्वेश्चन पूछ लेता है दोस्तों, तो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, हमें पहले लिमिटेशंस को देखेंगे, इसका जो अपना टॉपिक है ना डिस्ट्रस्ट ऑफ STATISTICS एंड उसको कैसे ठीक किया जाए उसको देखेंगे। पहले हम लोग लिमिटेशंस को समझेंगे, ठीक है, इसको हम बाद में देखेंगे। ठीक है, तो आते पहले अपने पहले लिमिटेशंस के ऊपर। It deal with quantitative not qualitative. आपको मैं बता दूं STATISTICS जो होता है वो केवल क्वांटिटेटिव, केवल नंबर्स के ऊपर डील करता है। क्वालिटेटिव मतलब जो चीजें नंबर टाइम में नहीं मेजर की जा सकती उसके ऊपर ये काम नहीं करता। कौन कितना हंसता है, रोता है, गाता है, काम करता है, मतलब नहीं है। केवल जो भी चीज़ें नंबर के फॉर्म में होंगी STATISTICS उनकी स्टडी करता है। Deal with aggregate not individual. Statistics हमेशा एग्रीगेट में होता है, ठीक है, कभी भी इंडिविजुअल के बारे में नहीं डिस्कस करता। जो भी STATISTICS काम करेगा STATISTICS एप्लीकेबल एग्रीगेट, बहुत सारी चीज़ों के ऊपर, बहुत सारे डेटा जो कि नंबर के फॉर्म में होंगे, बट अगर इंडिविजुअल डेटा है तो उसके ऊपर STATISTICS का कोई यूज नहीं है, ये इसकी एक कमी है। यूज बाय एक्सपर्ट्स होनी, भैया जो एक्सपर्ट्स हैं बस वही यूज कर सकते हैं, हम लोग आप लोग ज़्यादा यूज, हम लोग बस समझ सकते हैं कि ये है क्या, इसका यूज जो है एक्सपर्ट्स के हाथ में होता है, ठीक है, जिनको डिटेल नॉलेज होती है इसके ऊपर, ठीक। Statistics is a statistical is a means not solution, ये एक मीन्स है, मतलब ये एक मेथड है, कोई किसी चीज़ का सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है ना। STATISTICS क्या बस एक मेथड है, किसी चीज़ का सॉल्यूशन, किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं है ये, ठीक है। ये आपको बता देगा कि प्रॉब्लम क्या है, ठीक है, प्रॉब्लम के रीजन नहीं बता सकता है, बट ये उसका आपको सॉल्यूशन नहीं देगा, ये भी इसकी एक बहुत बड़ी लिमिटेशन है, ठीक है। गिव रॉन्ग इन्फॉर्मेशन, कभी कभी ये हमको बहुत गलत गलत इन्फॉर्मेशन दे देता है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद कॉम्प्लेक्स टेक्निक के प्रोसीजर, भैया इसकी जो टेक्निक्स होती है वो बहुत कॉम्प्लेक्स होती हैं, बहुत सारे फॉर्मूलाज होते हैं कार्ल पियर्सन के, ठीक है, तो स्पीयरमैन के या पैचे के, पासे के, इतने कठिन कठिन फॉर्मूले होते हैं दोस्तों ना कि इसको यूज करने में 15-20 पेज भर जाते हैं। अभी तो आपके में बहुत आसान है, बट फर्दर हायर स्टडीज के अंदर कम से कम 3 4 5 6 पेजेस के इसके फॉर्मूले केवल होते हैं, फॉर्मूले से फॉर्मूले बनते जाते हैं। तो दोस्तों ये बहुत कठिन है, कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर है, ठीक। कंट्राडिक्टरी रिजल्ट, कभी कभी इसका आंसर ऐसा आ जाता है कि आप यकीन भी नहीं कर पाते और आपको यकीन भी करना पड़ता है, तो ये भी बहुत दिक्कत की बात है। तो कंट्राडिक्टरी जो होता नहीं है वो हो जाता है, तो आपको बहुत दिक्कत होती है, ठीक है। तो ये इसके लिमिटेशंस हैं जो कि इससे आपको एग्जाम में पूछ सकता है। अब दोस्तों एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कि Distrust of Statistics, कि लोग STATISTICS के ऊपर विश्वास क्यों नहीं करते हैं, इससे क्वेश्चन पूछ सकता है एंड पूछा भी गया है एक बार, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि लोग STATISTICS के ऊपर डिस्ट्रस्ट मतलब विश्वास क्यों नहीं करते हैं, ट्रस्ट क्यों नहीं करते हैं, डिस्ट्रस्ट क्यों करते हैं, तो उसके भी कुछ लिमिटेशंस हैं। दोस्तों ये बात समझिएगा कि ये सब भी रीजन है कि लोग STATISTICS के ऊपर विश्वास नहीं करते हैं। अब प्रॉपर क्या रीजन है उसको हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो पहला है शिफ्टिंग डेफिनेशन, मतलब ये पहला पॉइंट है आपका कि भैया इतने सारे डेफिनेशन हैं, सबके अपने अलग अलग मतलब निकलते हैं। कोई कहता है काउंट नंबर गिनने को STATISTICS कहते हैं, कोई कुछ और कहता है, कोई कुछ और कहता है। तो भैया ऐसे में इतनी डेफिनेशंस हैं कि लोग विश्वास ही नहीं करते भैया जब 10 ठो डेफिनेशन है तो विश्वास क्यों करें हम लोग। ये एक पहला रीजन है शिफ्टिंग डेफिनेशन। दूसरा इनअप्रोप्रिएट कंपैरिजन, कभी-कभी STATISTICS के अंदर हम लोग उन चीजों का कंपैरिजन कर देते हैं जिसका कंपैरिजन पॉसिबल ही नहीं है। तो भैया बहुत दिक्कत की बात है, जब पॉसिबल ही नहीं है आपने उसका कंपैरिजन कर दिया तो लोग उस पर विश्वास करेंगे ही नहीं, ठीक है। उसका इनएडिक्वेट सैंपल, जब डेटा सैंपल में इनएडिक्वेट पूरा होता ही नहीं है तो आपका जो रिजल्ट आएगा वो भी गलत आएगा। जब रिजल्ट गलत आएगा तो भैया आप STATISTICS के ऊपर विश्वास नहीं करेंगे, ठीक है। उसका रॉन्ग कंक्लूजन, भैया कंक्लूजन कभी-कभी सब कुछ सही कहते हैं हम लोग, बट जो मेन कंक्लूजन निकलता है ना वो गलत निकाल देते हैं, तो उसके कारण भी लोग STATISTICS के ऊपर विश्वास नहीं करते हैं, ठीक। अब आता है अपना आखिरी पॉइंट, एस्टिमेट नॉट एग्जैक्ट। भैया जो STATISTICS के आंसर होते हैं वो हमेशा एस्टिमेट होते हैं, STATISTICS का आंसर कभी भी एग्जैक्ट एक्यूरेट नहीं आता, हमेशा एवरेज बेसिस पे, ठीक है, एस्टिमेट बेसिस पे आता है, तो लोग इसी उसके ऊपर विश्वास नहीं करते हैं। दोस्तों आपको पॉइंट्स पता होने चाहिए कि लोग STATISTICS के ऊपर डिस्ट्रस्ट क्यों करते हैं। अब दोस्तों इस डिस्ट्रस्ट को रिमूव कैसे किया जाए, ये इंपॉर्टेंट नहीं है बट मैंने यहाँ पे डिस्कस कर दिया है। पढ़ाई करें तो अच्छे से पढ़ाई करते हैं, ठीक है, क्या पता पूछ दे तो Method to remove Distrust, पहला use by person who know statistics, भैया जिसको आता है वही यूज करे तो कोई दिक्कत होगी नहीं एंड आंसर भी सही आएगा, तो लोग इसके ऊपर विश्वास करने लगेंगे। दूसरे आपका है प्रिकॉशन एट ईच स्टेप, भैया हर स्टेप के ऊपर डेटा कलेक्शन के टाइम से लेके डेटा को एनालिसिस के टाइम तक, इंटरप्रिटेशन के टाइम तक, एक ही स्टेप के ऊपर क्या किया जाए, प्रिकॉशन ध्यान से काम किया जाए, तो गलती होगी नहीं, आंसर सही आएगा एंड लोग इस पर विश्वास करने लगेंगे, ठीक है। Consideration of fact by finding result, भैया फैक्ट्स के ऊपर, इंफॉर्मेशन के ऊपर ज़्यादा ध्यान दें, क्योंकि आपका पूरा STATISTICS फैक्ट के ऊपर बेस्ड है। अगर फैक्ट गलत होगा तो आपका आंसर भी गलत आएगा, तो फैक्ट के ऊपर ज़्यादा ध्यान दें, ठीक है। उसका इंडिपेंडेंट डिस्कशन, मतलब जो भी आप इसका रिजल्ट निकालें, STATISTICS का मेथड इस्तेमाल करें, जो भी कंक्लूजन निकालें, उस पर इंडिपेंडेंट डिस्कशन हो, 10 लोगों की डिस्कशन करके ना निकालें, तो अगर ऐसा करेंगे तो आपका आंसर भी सही आएगा एंड आपके ऊपर लोग विश्वास भी करेंगे STATISTICS के मेथड के ऊपर। दोस्तों यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे एंड कुछ नॉर्मल टॉपिक्स थे जिससे क्वेश्चन नहीं पूछा बट पूछ सकता है, ठीक है। तो STATISTICS आसान है बट आपको समझ के जाना है केवल। देखिए कितना आसान था, कुछ भी नहीं था इसके अंदर। क्या था, सिंगुलर को डेटा में क्या कहते हैं, डेटम कहते हैं। लिमिटेशंस क्या है, बस आपको देखना है। इसमें आपको बस इसके नाम याद रखने हैं। साइंस है, आर्ट है, पता हो गया, कुछ भी नहीं याद करना है। इन Descriptive Inferential इसमें यूज नहीं होता, इसमें यूज होता है, सिंपल है, कुछ भी नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो आपको वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और हाँ दोस्तों, अगर आपको इसका पीडीएफ नोट्स चाहिए तो आप लोग हम लोग का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे आपको इसके पीडीएफ नोट्स के साथ में all India B.Com M.Com Entrance के प्रीवियस पेपर एंड बहुत सारे नोट्स आपको वहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. And दोस्तों प्लीज कमेंट करना मत भूलिएगा, आप लोग कमेंट करते हैं तो हम लोग को बहुत अच्छा लगता है, हम लोग और ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस आपको बहुत जल्दी प्रोवाइड करेंगे, ठीक है दोस्तों।